Hello friends, how are you? I hope you will be fine. मैं हूं जितेंद्र सर और आप लोग देख रहे हैं मेरे साथ मेरा YouTube channel J K DIGITAL CLASSES। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट जो टेंथ क्लास का जो समाजिक विज्ञान है, SOCIAL SCIENCE है, वह जो गवर्नमेंट द्वारा bseb पटना द्वारा जो लॉन्च किया गया है मॉडल पेपर, उसका सॉल्यूशन जो है आपको टोटल ऑब्जेक्टिव इस वीडियो में मैं कराने जा रहा हूं दोस्तों। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ताकि आपका एक एक नंबर जो है आपके लिए और मेरे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आपका एक नंबर भी अगर छूट जाएगा तो मुझे बहुत अफसोस होगा, इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूं ताकि आप लोगों का एक एक नंबर जो है छूटे नहीं दोस्तों। और मैं चाहता हूं कि आपका हर एक नंबर जो है एकदम बढ़िया से नंबर आए और आप लोग exam में एकदम गर्दा गर्दा उड़ा दीजिए। ठीक है दोस्तों, इसी विश्वास के साथ मैं लेकर आ गया हूं और चलिए शुरू करते हैं। आपका टाइम वेस्ट न करते हुए शुरू करने से पहले मैं यही कहूंगा कि आप लोग मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो मेरे YouTube channel J K DIGITAL CLASSES को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको जैसे ही मैं दूसरा वीडियो अपलोड करूं सीधे आपका मोबाइल पर नोटिफिकेशन प्राप्त हो। साथ ही मैं यह बता दूं कि J K DIGITAL CLASSES के माध्यम से आपको सारे जो मॉडल पेपर लॉन्च किए गए हैं bseb पटना के द्वारा, सबका जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर है उसको भी मैं कराऊंगा। बहुत जल्द ही इस पर आपको देखने को मिल जाएगा, इसलिए सब्सक्राइब करके बने रहिए J K DIGITAL CLASSES के साथ। चलिए दोस्तों, तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। और फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है मेरा, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है। कह रहा है क्वेश्चन फर्स्ट जो है आपके स्क्रीन पर है, हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। तो दोस्तों हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे, क्या कहे जाते थे? कोलोन। तो दोस्तों मैं आपको याद दिला दूं कि मैंने जो भी आपको पीछे पढ़ाया था सेम टू सेम वही क्वेश्चन हूबहू हु लड़ रहे हैं, यानी कि मेरा गारंटी है, मेरा दावा है कि जो आप exam में बैठेंगे जब इस तरह के क्वेश्चन आपको जैसे ही मिलेगा तो आप लोग एकदम सचमुच में गर्दा मचा दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आप लोगों को आएगा और जो मैं कहता हूँ वही क्वेश्चन जो है हर साल आते हैं, यानी कि आपको क्वेश्चन हू बहू है, सेम टू सेम मेरा क्वेश्चन बताया हुआ ही लड़ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो फर्स्ट क्वेश्चन था कि हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे, क्या कहे जाते थे? तो कोलोन, इसलिए इसका आंसर आपको हो जाएगा दोस्तों सी नंबर। ठीक है, सी नंबर आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं लोग इसका हम लोग दो नंबर, रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ? क्वेश्चन नंबर दो मेरा है कि रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ? तो रॉलेट एक्ट जो है दोस्तों 1919 में पारित हुआ, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं तीन नंबर, जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने अपनी नाइट की उपाधि त्याग दी थी? जालियांवाला बाग के हत्याकांड के विरोध में किसने अपनी नाइट की उपाधि त्याग दी? बहुत ही लॉलीपॉप क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए इसका आंसर हमको पहले ही आपको बता चुके हैं, लेकिन फिर भी अगर नहीं जानते हैं तो जान लीजिए कि इसका आंसर होगा जा सी नंबर, रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर जो है अपनी नाइट की उपाधि जो है दोस्तों त्याग दिए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं चार। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं चार, जर्मनी के एकीकरण में किसकी मह-, भूमिका महत्वपूर्ण थी? देखिए दोस्तों बहुत ही इजी क्वेश्चन है। यहाँ पर जर्मनी के एकीकरण में किसकी भूमिका महत्वपूर्ण थी? तो यहाँ पर मेरा आंसर हो जाएगा बी, बिस्मार्क। बिस्मार्क की भूमिका जो है एकदम महत्वपूर्ण थी। ठीक है दोस्तों, तो आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर पाँच है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो आर्य समाज की स्थापना दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं छः, पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ? ठीक है दोस्तों, कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग जो है प्रस्ताव पारित हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए, उन्नीस सौ उनतीस लाहौर अधिवेशन में पारित हुआ। ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लग रहा है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और इस तरह से अगर आपको सेम टू सेम क्वेश्चन मिल जाए तो मुझे विश्वास है कि एकदम तहलका मचा दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में सूती वस्त्र की प्रथम मिल खोली गई। भारत में सूती वस्त्र की प्रथम मिल खोली गई, कहाँ खोली गई दोस्तों? तो एकदम इजी क्वेश्चन है, आपको मैंने बताया है, पढ़ाया है। इसका आंसर हो जाएगा बी, बम्बई में, यानी कि जिसको हम लोग मुंबई कहते हैं आजकल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, अखिल भारतीय trade union Congress A I T U C all India trade union Congress के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको दोस्तों ए नंबर, बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक जो थे अटक के प्रथम अध्यक्ष थे, यानी कि अखिल भारतीय प्रथम, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के अध्यक्ष, प्रथम अध्यक्ष थे। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध की समाप्ति के समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? तो अमेरिकी के राष्ट्रपति कौन थे दोस्तों? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा बी, यानी कि निक्सन। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस, विक्टर इमैनुएल ने किसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया? तो दोस्तों मैंने बताया था आपको कि विक्टर एमेनुएल ने काउंट काबूर को प्रधानमंत्री नियुक्त किया, इसलिए आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं ग्यारह। रक्त और लौह की नीति का अवलंबन किसने किया? देखिए दोस्तों बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। इसका आंसर आपको क्या होगा? तो रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन जो है बिस्मार्क किया था, इसलिए आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। नई आर्थिक नीति नेप कब लागू हुई दोस्तों? तो नेप जो है आपको 1921 में लागू हुई थी, इसलिए आंसर हो जाएगा सी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं तेरह। इंडियन स्टेट्यूरी कमीशन का अन्य नाम क्या था? तो यही दोस्तों देखिए, इंडियन स्टेट्यूरी कमीशन का दूसरा नाम जो था वो क्या था? तो साइमन कमीशन था। ठीक है, साइमन कमीशन उसका दूसरा नाम था। ठीक है, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। महात्मा गांधी ने किस समाचार पत्र का संपादन किया था? दोस्तों आपको याद होगा किस समाचार पत्र का, तो यंग इंडिया, यानी कि बी नंबर आंसर हो जाएगा मेरा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देख लेते हैं। गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? तो इसका आंसर हो जाएगा, आपको याद होगा, बाइबिल, सी नंबर। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सोलह। अशोक का अभिलेख किस लिपि में है? आपको आंसर दिया हुआ है, आपसे आपके ऑप्शन में है ब्राह्मी लिपि, फारसी लिपि, रोमन लिपि, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आंसर हमारा हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, ब्राह्मी लिपि में अशोक का अभिलेख जो है लिपि ब्राह्मी लिपि में है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह में है दोस्तों, बंगाल विभाजन कब वापस ले लिया गया था? तो बंगाल विभाजन दोस्तों आपको याद तो होगा ही होगा, चलिए नहीं होगा तो मैं बता देता हूं कि बंगाल विभाजन जो है 1911 में वापस ले लिया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रूस में कब दास दासत्व समाप्त किया गया? यानी कि दासत्व का मतलब है दोस्तों आपको दास प्रथा कब समाप्त किया गया? तो रूस में दास प्रथा दोस्तों बता दें कि 1861 में समाप्त कर दिया गया था। ठीक है, इसलिए आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 19। किस सम्मेलन में एक मई को मजदूर दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था? किस सम्मेलन में एक मई को मजदूर दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों दोस्तों द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, यानी कि बी नंबर। ठीक है, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं और दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, हो ची मिन्ह की सरकार थी। हो ची मिन्ह की सरकार दोस्तों कहाँ थी? तो उत्तरी वियतनाम में थी, इसलिए इसका भी आंसर हो जाएगा आपका बी, बी यानी कि आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं question number 21, war and peace किसने लिखा था, क्या चाहे किसने लिखी? तो वार एंड पीस दोस्तों बार बार मैं बता रहा हूं कि टॉल्स्टॉय ने लिखा था। बहुत सारे बच्चे जो है कार्ल मार्क्स को देखकर सही टिकअप लगा देते हैं, जो कि गलती है, इसलिए आंसर क्या होगा? लियो टॉल्स्टॉय, यानी कि टॉल्स्टॉय जो है वार एंड पीस के लेखक थे। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 22, सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? दोस्तों इसमें पूछा गया है सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? तो सोवियत संघ का विघटन जो है आपको उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ। सॉरी दोस्तों, उन्नीस सौ इक्यानवे में नहीं हुआ, उन्नीस सौ नवासी में हुआ। ठीक है दोस्तों, आपको याद होगा उन्नीस सौ नवासी में हुआ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर, ठीक है, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री, पटना को अजीमाबाद नाम किसने दिया? पटना को अजीमाबाद नाम किसने दिया? तो देखिएगा दोस्तों, अजीमा नाम ही है, अजीमाबाद कौन दिया होगा? तो जिसमें अजीम लगा होगा, यानी कि ऑप्शन मेरा बी सही है, अजीम उस शान। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की? तो पाटलिपुत्र पुत्र नगर की स्थापना है जो है दोस्तों, पाटलिपुत्र का जो फाउंडर थे वे अजात शत्रु थे। ठीक है, लेकिन पाटलिपुत्र नगर की स्थापना जो किया दोस्तों वह थे चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं 25, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किस संस्था द्वारा की जाती है? तो भारतीय, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना दोस्तों केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा की जाती है, इसलिए आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26, योजना आयोग का गठन कब हुआ? दोस्तों बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप लोगों को मैं बार-बार बताया हूँ, आज भी बता रहा हूँ। इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, 15 मार्च 1950 को। ठीक है, योजना आयोग का गठन किया गया। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 27, उत्पादन के साधनों पर निजी व्यक्तियों का साम-, स्वामित्व होता है। तो जिसमें निजी व्यक्ति हो वह कौन सा व्यवस्था कहलाता है? तो वह व्यवस्था कहलाता है आपको बी नंबर, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में। ठीक है दोस्तों, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों पर निजी व्यक्तियों का स्वामित्व यानी कि अधिकार होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 28, गैस और बिजली उत्पादन किस क्षेत्र के अंगक, अंगक हैं? तो गैस और बिजली जो है आपको उत्पादन जो है आपको द्वितीयक क्षेत्र के अंगक हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसलिए आपको याद रखना होगा, बार-बार मैं बता रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, आपको एक भी चीज़ छोड़कर नहीं आना है। 40 में 40 जो है आपको ऑब्जेक्टिव जो है 80 रहेगा, लेकिन उसमें आपको 40 का ही आंसर देना है। और मैं चाहता हूं कि आप लोगों का 40 में एक नंबर छूटे नहीं, यानी कि 40 में 40 ही लाइए और पूरा exam में गर्दा मचा दीजिए। ठीक है दोस्तों, इसका सब्जेक्टिव भी मैं बता रहा हूं कि दूंगा, बस आप मेरे J K DIGITAL CLASSES के साथ बने रहें। अगर अभी तक ने स-, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़िए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 29, बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? दोस्तों मैं बता दूं कि बांग्लादेश, जो बांग्लादेश आपको दिया हुआ है, इसकी राजधानी जो है आपको बता दूं फिलहाल में राजधानी जो है इसका ढाका है। क्या है राजधानी इसका? ढाका है। और रुपया चलता है टाका। राजधानी ढाका, रुपया चलता है टाका, याद रखिएगा। यानी कि रुपया का मतलब मुद्रा हो गया। जिस तरह भारत में रुपया चलता है उसी तरह बांग्लादेश में क्या चलता है तो टाका चलता है, टक्का। ठीक है, राजधानी ढाका और मुद्रा टाका, याद रखना है। ठीक है दोस्तों, भूलना नहीं, एकदम गर्दा मचा ही देना है, एकदम धमाल मचा देना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्टी। प्रोपराइटर या प्रोफेसर मोहम्मद यूनिस का संबंध किस देश से है दोस्तों? तो प्रोपराइटर मोहम्मद यूनिस का संबंध जो, जो, जो है दोस्तों वह बांग्लादेश के रहने वाले थे, इसलिए आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 31, प्राथमिक कृषि साख समिति कृषकों को किस प्रकार का ऋण प्रदान करती है? तो प्राथमिक कृषि साख समिति कृषकों को आपको अल्पकालीन ऋण प्रदान करती है, इसलिए आंसर हो जाएगा आपको ए नंबर, अल्पकालीन ऋण प्रदान करती है। ठीक है दोस्तों, भूलना नहीं है। ठीक है, उसके बाद है 32, जवाहर रोजगार योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई दोस्तों? तो जवाहर रोजगार योजना दोस्तों मैं बता दूं कि आपको 1989 में प्रारंभ हुई दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 33। 33 में है मनरेगा में एक वर्ष में कितने दिन का रोजगार देने की गारंटी दी जाती है दोस्तों? तो मनरेगा में एक दिन, एक वर्ष में आपको 100 दिन की रोजगार देने की गारंटी दी जाती है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 34, उपभोक्ता संरक्षण के लिए कितने राज्य अयोग्य हैं? दोस्तों देखिएगा इसका आंसर आपसे छूट न जाए। बार बार कह रहा हूँ कि इस तरह के क्वेश्चन जो है आता ही exam में है, गारंटी है कि आता ही आता है। इसलिए उपभोक्ता संरक्षण के लिए कितने राज्य आयोग हैं? तो 35 हैं, इसलिए इसको याद कर लीजिएगा, 35 होगा ही होगा। ठीक है, आगे बढ़ जाइए। प्रोफे-, प्रोफेसर या प्रोपराइटर पी सी महालनोबिस की अध्यक्षता में किस समिति का गठन किया गया? तो इसमें महाल, महालनोबिस की अध्यक्षता में राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था दोस्तों, इसलिए आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 36, उपभोग व्यय और बचत का योग क्या कहलाता है? तो उपभोग व्यय और बचत का योग जो है दोस्तों आपको आय कहलाता है, इसलिए आंसर हो जाएगा बी। जरूर से जरूर याद कर लीजिएगा दोस्तों, बहुत ही VVI very very important question है आप लोगों को exam के दृष्टिकोण से। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 37, निम्नलिखित में कौन आर्थिक क्रिया का चक्रीय प्रवाह है? चक्रीय प्रवाह का मतलब एक तरफ से गया और उसी जगह पर फिर आ गया, इसलिए इसमें उत्पादन, व्यय, आय, इनमें सभी, इसलिए आंसर इसमें तीनों होता है, इसलिए आंसर हो जाएगा डी नंबर, इनमें सभी। ठीक है, आगे होगा समझ में। आगे बढ़ते हैं 38, भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया गया दोस्तों? भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया गया दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए नंबर 1871 में लगाया गया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए, आप जरूर से जरूर याद करके ही जाइएगा। 39 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सहकारिता का मूलभूत तत्व नहीं है? तो सहकारिता का मूलभूत तत्व जो है आपको कौन सा इसमें नहीं है? तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर, अनिवार्य सदस्यता। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 40, इनमें से कौन गैर आर्थिक आधारित संरचना है? इनमें से कौन गैर आध-, आर्थिक आधारित संरचना है? वित्त, ऊर्जा, स्वास्थ्य और संचार। तो गैर आर्थिक आधारित संरचना कौन सा है इसमें दोस्तों? तो यहाँ पर मेरा आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी कि ए, नहीं नहीं सॉरी दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, स्वास्थ्य। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग 41, संविधान का चौहत्तरवां संशोधन संबंधित है। तो संविधान का चौहत्तरवां संशोधन जो है दोस्तों आपको मैं बता दूं कि नगरीय शासन व्यवस्था से संबंधित है, इसलिए आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 42, बिहार में एक नगर निगम में अधिकतम कितने वार्ड हो सकते हैं? बिहार में एक नगर निगम में कितने वार्ड हो सकते हैं? तो दोस्तों बिहार के एक नगर निगम में लगभग 75 तक वार्ड हो सकते हैं, इसलिए आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, कितना हो सकता है? तो 75 हो सकता है। चिपको आंदोलन संबंधित है दोस्तों, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ चिपको आंदोलन से क्वेश्चन जरूर से जरूर आएगा, एकदम लॉलीपॉप है और आपको समझ लेना है कि जिस तरह से आप लॉलीपॉप को खाते हैं उसी तरह से इसका भी आंसर आपको याद होना ही चाहिए दोस्तों। तो यहाँ पर ऑप्शन है मेधा पाटकर से, लाला लाजपत राय से, सुंदरलाल बहुगुणा से और अमृता देवी से। तो आपको एकदम याद कर लेना है कि इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, सुंदरलाल बहुगुणा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा। और आगे देखते हैं, यह चिपको आंदोलन बता दूं कि आपको यह पर्यावरण से संबंधित है, जिसमें पेड़ से चिपक कर लोगों ने पेड़ काटने से ठेकेदारों को रोका था। ठीक है दोस्तों, और आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 44। 44 देखिए, नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन क्यों किया गया? तो नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन जो है दोस्तों वहाँ पर लोकतंत्र की स्थापना के लिए किया गया था, इसलिए आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 45, बहुजन समाज पार्टी की स्थापना किसने की थी? बहुजन समाज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो बहुजन समाज पार्टी की स्थापना जो दोस्तों काशीराम ने किया था। ठीक है, की थी, इसलिए आंसर हो जाएगा सी, काशीराम। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 46, दल बदल कानून लागू होता है। तो देखिए दल बदल राष्ट्रपति नहीं कर सकता है, उपराष्ट्रपति नहीं कर सकता है, सांसद और विधायक ही करते हैं, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर, सांसद और विधायकों पर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 47, झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ? पृथक हुआ का मतलब दोस्तों कि कब अलग हुआ। ठीक है, यानी कि झारखंड और बिहार का बंटवारा कब हुआ, कब अलग हुआ झारखंड बिहार से? तो इसका आंसर हो जाएगा, आप तो जानते ही होंगे, 15 नवंबर 2000 को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 48, इनमें से कौन संघीय प्रणाली की विशेषता नहीं है? तो संघीय प्रणाली की विशेषता आपको बार-बार बता रहा हूं कि एकहरी शासन व्यवस्था जो है संघीय प्रणाली की विशेषता नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और 49 लोकसभा में चुने हुए सदस्यों की संख्या होती है। तो देखिएगा लोकसभा में चुने हुए सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो हमारे देश में लोकसभा में चुने चुने हुए सदस्यों की संख्या जो है दोस्तों आपको पाँच सौ तिरालीस यानी कि तैंतालीस होता है। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, पूर्व में बांग्लादेश किस नाम से जाना जाता था? बांग्ला बांग्लादेश जो है जाना जाता था, तो पूर्व में बांग्लादेश जो है आपको किस नाम से जाना जाता था? तो पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। जब पाकिस्तान अलग हुआ था तो पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान जो है बटा हुआ था। जो आज पाकिस्तान है वह पश्चिमी पाकिस्तान है, लेकिन भारत से जो उससे होकर गुजरना पड़ता था, इसलिए उसको पूर्वी पाकिस्तान को बांग्लादेश घोषित कर दिया गया इंदिरा गांधी के समय में। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं इक्यावन, वेस्ट इंडीज संघ की स्थापना कब हुई थी? तो वेस्ट इंडीज संघ की स्थापना जो है दोस्तों आपको बता दूं कि 1965 में हुई थी। उन्नीस सौ पैंसठ, सॉरी उन्नीस सौ पैंसठ नहीं होगा, उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़िए जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर, इंडिका के लेखक कौन है? 52 में पूछा है, तो इंडिका के लेखक जो है आपको मेगास्थनीज हैं। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और क्वेश्चन नंबर देख लीजिए 53, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन है? तो विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन है दोस्तों? यह हमारा ही देश है, हम लोग का अपना देश है। कौन सा देश आप लोग जान गए होंगे, इसलिए मैं बता दूं कि आपका अपना देश, हमारा अपना देश है इंडिया, जिसको हम लोग भारत के नाम से जानते हैं। ठीक है, यानी कि भारत या इंडिया कहिए, सब बात एक ही है, हिंदुस्तान कहिए। ठीक है दोस्तों, ये हम लोगों की शान है, ठीक है, कि हम लोगों के देश में सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 54, आंग सान सू किस देश के नागरिक हैं? तो आंग सान सू जो है दोस्तों म्यांमार के नागरिक हैं। ठीक है, यानी कि सी नंबर आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो कैसा लग रहा है आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं 55, क्षेत्रवाद की भावना का कुपरिणाम है। तो क्षेत्रवाद की भावना का कुपरिणाम दोस्तों आपको अलगाववाद है, अलगाववाद है। ठीक है दोस्तों, अलगाववाद है। तो आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए 56, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो दोस्तों डी में यानी कि उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, समझ में आ गया होगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 57, भारत की प्रथम राष्ट्रीय जल नीति कब अपनाई गई थी? तो भारत की रा-, प्रथम राष्ट्रीय जल नीति जो दोस्तों आपको सितंबर 1980 में अपनाई गई थी। ठीक है दोस्तों, याद कर लीजिएगा, बड़ा क्लियर हो जाएगा। और मैं च-, हाँ, चाह रहा हूं कि आपका एक नंबर भी छूटे नहीं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 58, विश्व में सर्वाधिक वनावरण वाला देश कौन सा है? यानी कि कौन सा देश है जो सबसे ज़्यादा जिस देश में वन है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों रूस। रूस ऐसा देश है विश्व में जो सबसे ज़्यादा वन वाला देश है। ठीक है, समझ में आगे होगा। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 59, किस मृदा में ह्यूमस की मात्रा नगण्य होती है? तो कौन सी मृदा है यानी कि मिट्टी है जिसमें ह्यूमस की मात्रा कम होती है दोस्तों? तो यह है आपको पहला ही आंसर दिख रहा है ए नंबर, लेटराइट मृदा, लेटराइट मिट्टी जो है उसमें आपको, ठीक है, ह्यूमस की मात्रा सबसे कम यहाँ पर ऑप्शन में जितना दिया हुआ है उसमें होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, साठ, सिक्सटी यानी कि साठ। तो भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र कौन है? तो भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र जो है दोस्तों डिगबोई है, जो कि असम में है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 61। 61 में है कह रहा है इनमें से कौन रोपड़ फसल है दोस्तों? तो यहाँ पर देखिएगा चाय ऑप्शन में दिया है जो कि रोपा जाता है, रबड़ दिया है ये भी रोपा जाता है, गन्ना दिया है ये भी रोपा जाता है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा आपका डी, इनमें सभी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जो भी फसल दिया हुआ है सभी रोपा जाता है, जैसे गेहूं हो गया और भी बहुत सारे फसल है जैसे कि <clears throat> ज्वार, राजरा, बाजरा वजरा हो गया, ये सब बोया जाता है। लेकिन चाय, रबड़, गन्ना जैसे धान है हम लोगों के यहाँ वो, वो रोपा जाता है, उसी तरह से ये सभी जो ऑप्शन में दिए हुए हैं सभी रोपे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ जाइए, आगे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 62, जीवन रेखा रेल कब चलाई गई थी? तो जीवन रेखा रेल जो है दोस्तों 1991 में चलाई गई थी, इसलिए आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, 1991 में जीवन रेखा रेल जो है चलाई गई थी। उसके बाद है 63, बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, मैं बता रहा हूँ बार बार, बहुत इजी क्वेश्चन आएगा आपके exam में और इसी तरह के क्वेश्चन हूबहू आएंगे। और मैं जितना कह दूंगा, मैंने जितना क्वेश्चन सेट कर दूंगा, अभी आपको प्रैक्टिस सेट भी देने वाला हूं दोस्तों, जिसमें कि आपको बहुत सारे क्वेश्चन जो है सेट करके मिलेंगे और उसमें से क्वेश्चन 100% जो है आपको टच करते ही करते हैं, यानी कि ल-, एकदम लड़ेंगे ही लड़ेंगे क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, तो कांवर झील कहाँ स्थित है, चलिए क्वेश्चन पर चलते हैं। तो कांवर झील जो है दोस्तों आपको बेगूसराय में स्थित है, इसलिए आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 64, किस राज्य में संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव पारित किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ए, पश्चिम बंगाल। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 65, इनमें से कौन अकार्बनिक खनिज है? तो अकार्बनिक खनिज कौन सा है? तो देख लीजिए दोस्तों इसमें अभ्रक है जिसमें कार्बन नहीं पाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 66, भारत में किस राज्य में सर्वाधिक मैंग्रोव वन है? तो इसका आंसर भी हो जाएगा आपको दोस्तों बी नंबर, जिस पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा जो है आपको मैंग्रोव वन मिलते हैं, पौधे जो है मिलते हैं। आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 67, कौन कोयला घटिया किस्म का होता है दोस्तों? तो कौन कोयला घटिया किस्म का होता है? तो सबसे खराब जो है कोयला होता है वह होता है दोस्तों पीट, इसलिए आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 68, भारत में चाय की कृषि कहाँ शुरू हुई थी? भारत में चाय की कृषि जो है दोस्तों असम में शुरू हुई थी, इसलिए आंसर हो जाएगा असम सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 69, पायराइट किस प्रकार का खनिज है? तो पायराइट दोस्तों बता दें कि आपको यह पायराइट जो है आपको धात्विक खनिज है। ठीक है, इसलिए आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और आगे हमारा आ रहा है क्वेश्चन नंबर 70, भारत का पहला परमाणु शक्ति संयंत्र कौन है? देखिए एकदम साफ इजी क्वेश्चन है, गर्दा मचा कर ही रख दीजिएगा। तो आंसर हो जाएगा इसका ए, तारापुर। ठीक है, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी ए वन, कोडरमा का संबंध किस खनिज से है? तो दोस्तों कोडरमा का संबंध जो है आपको अभ्रक से है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़िए 72 की ओर, किस देश ने ओपेक की सदस्यता त्याग दी? OPEC, O P E C, OPEC की सदस्यता किस देश ने त्याग दी दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, कतर देश। ठीक है, कतर ने ओपेक की सदस्यता जो है त्याग दी थी। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 73, इनमें कौन जूट का अग्रणी उत्पादक है? इनमें कौन जूट का अग्रणी उत्पादक है दोस्तों? तो जूट सबसे ज़्यादा उत्पादक होता है कहाँ? इंडिया में, इसलिए आंसर हो जाएगा ए, भारत। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 74, आसवन बांध किस नदी से संबंधित है दोस्तों? तो आसवन बांध जो है आपको नील नदी से संबंधित है, इसलिए आंसर हो जाएगा सी, नील नदी।
आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 75, 75 क्वेश्चन दोस्तों, इनमें से कौन प्राकृतिक, इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो देखिए दोस्तों, इनमें कौन सा प्राकृतिक आपदा नहीं है? सुनामी, बाढ़, भूकंप। तो सुनामी भी आपको गॉड से यानी कि प्राकृतिक होता है, बाढ़ भी प्र-, प्राकृतिक यानी गॉड्स के द्वारा होता है, भूकंप यानी कि वो भी प्राकृतिक होता है, लेकिन आतंकवाद जो है लोग अपने आप से फैलाते हैं, इसलिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी, जो प्राकृतिक आपदा नहीं है, ये मानव जनित आपदा है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ जाइए और देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 76, विनाशकारी भूकंप से बिहार किस वर्ष प्रभावित हुआ था दोस्तों? तो ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको बार बार मैंने बताया है और आज भी बता रहा हूँ कि इसका आंसर हो जाएगा डी, 1934 में। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 77, बाढ़ के समय। उसके बाद बाढ़ के समय कौन स्थान सुरक्षित है? तो बाढ़ के समय आप लोग जानते हैं जहाँ पर पानी नहीं लगता है, कहाँ पर पानी नहीं लगता है? तो ऊंची स्थान पर पानी नहीं लगता है। ठीक है दोस्तों, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए, ऊंची स्थ-, ऊंची भूमि या ऊंची स्थान। आगे बढ़ते हैं और 78 देखते हैं, भूस्खलन से अभिक्रियाएं क्या अब अभिप्राय है? मलबों का खिसकना, चट्टानों का गिरना, चट्टानों का खिसकना, इनमें से सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, चट्टानों का गिरना, चट्टानों का खिसकना, मलबों का खिसकना, इसलिए आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी। ठीक है, आगे बढ़िए और देख लीजिए 79, आकस्मिक प्रबंधन का प्रमुख घटक है स्थानीय प्रशासन, स्वयंसेवी संगठन, स्थानीय लोग सभी। तो इसका भी आंसर हो जाएगा दोस्तों डी नंबर, इनमें सभी। यहाँ पर देखिए जब भी कोई भूकंप आए चाहे कोई आग लगे तो सबसे पहले अपने आसपास के लोग, उसके बाद बगल के लोग और स्थानीय प्रशासन और स्वयंसेवी संस्थाएं सभी के सभी भाग लेते हैं दोस्तों। ठीक है, इसलिए यहाँ पर आंसर हमारा हो जाएगा डी, सभी। ठीक है, उसके बाद है सबसे लास्ट क्वेश्चन, जो ऑब्जेक्टिव का लास्ट 80 क्वेश्चन जो आएगा आपको, उसमें का 80 नंबर क्वेश्चन, भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होनी चाहिए दोस्तों? तो मैंने बार-बार आपको बताया कि भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति जो है आयताकार होने चाहिए, इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर आयताकार आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। और वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर से ज़रूर कमेंट करके मुझे बताएंगे। और इसके बाद देख लीजिए यहाँ पर है जो लघु उत्तरीय प्रश्न आने वाले हैं आपको 1 से 6 तक लघु उत्तरीय, जिसमें से आपको 3 का आंसर देना है। ठीक है, तो इसको देख लीजिए, वियना कांग्रेस का मुख्य उद्देश्य क्या था। अगर आपको कहीं से मिल जाता है तो बढ़िया बात है, अगर नहीं मिलता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसका क्वेश्चन आंसर जो है लिखाकर आपके सामने जो है प्रस्तुत करूंगा और सेम टू सेम जाकर आपको लिख देना है, आपका एक भी नंबर जो है कटने वाला नहीं है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि जो मैं लिखाऊंगा वह एकदम आपको सही सही आंसर जो है लिखाऊंगा दोस्तों। ठीक है, उसके बाद बहुत सारा क्वेश्चन, छः क्वेश्चन आपको यहाँ दिख रहा होगा। ठीक है, और उसके बाद दीर्घ उत्तरीय है, आपको प्रश्न के सात और आठ जो है दीर्घ उत्तरीय है, किसी एक का उत्तर आपको दे देना है। उसी तरह से यहाँ भी राजनीतिक का क्वेश्चन है नौ से बारह तक, इसमें से दो का उत्तर देना है। ठीक है, और उसके बाद जो है आपको दीर्घ उत्तरीय है जिसमें तेरह चौदह दो क्वेश्चन है, जिसमें से आपको एक का आंसर देना है। प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको चार अंक निर्धारित है, एक अंक एक का ही आंसर देना है। ठीक है, उसके बाद चौदह नंबर आ गया। उसके बाद आपको अर्थशास्त्र से संबंधित क्वेश्चन है, इसमें भी आपको जितना क्वेश्चन दिया रहेगा उसका आधा आंसर देना होगा। जिस तरह से आपको ऑब्जेक्टिव में अभी मैंने अस्सी क्वेश्चन आपको बताया है और अस्सी क्वेश्चन में से कितना आपको क्वेश्चन पूछा जाए, क्वेश्चन का आंसर देना है दोस्तों, तो, तो वहाँ पर आपको चालीस का ही ओ एम आर शीट पर रंग कर आंसर देना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching J K digital classes. और मैं जाते जाते यही कहूँगा कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको अगले बार से कोई भी प्रॉब्लम न आए। और जो भी प्रॉब्लम आए मेरे सीधे कमेंट बॉक्स में जाइए और कमेंट कीजिए, सर मुझे इस क्वेश्चन का प्रॉब्लम है, आप थोड़ा सॉल्यूशन दीजिए। मैं आपको आशा दिलाता हूँ, पूर्ण विश्वास दिलाता हूँ कि मैं आपका आंसर जो है तुरंत आपको कमेंट करके और आंसर जो है बताऊंगा। अगर आंसर नहीं बताऊंगा तो उस पर ज़रूर से ज़रूर वीडियो बनाकर आपके लिए प्रस्तुत करूंगा। Thanks for watching J K digital classes. See you in the next video. Thanks once again.